नमस्कार। मुंबई के निकट वज्रेश्वरी में पंचांगुली साधना शिविर का आयोजन किया जा रहा है। इसमें ज्योतिष, रेकी, प्राणिक हीलिंग, न्यूमरोलॉजी, हस्तरेखा, चिकित्सा साधना से जुड़े लोग भाग लें तो उन्हें अत्यधिक लाभ मिलेगा। इस साधना से सामने वाले व्यक्ति के स्वभाव को जानना आसान हो जाता है। इसमें सवा लाख से पाँच लाख मंत्र तक का अनुष्ठान होगा। अगर आप इस साधना में भाग लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से फॉर्म भर सकते हैं।
मुंबई के निकट माता बगलामुखी मंदिर के निर्माण के लिए आपके सहयोग की अपेक्षा रखते हैं। अगर आप सहयोग करना चाहते हैं तो पेटीएम, बैंक ट्रांसफर या यू पी आई से दान कर सकते हैं और ये दान इनकम टैक्स में आयकर धारा एटीजी के अंतर्गत टैक्स में छूट का लाभ ले सकते हैं। इसके बारे में अधिक जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है।
नमस्कार, दिव्य योगाश्रम की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम Angarak yog की चर्चा करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि कुंडली में अगर Angarak yog होता है तो क्या होता है और उसका समाधान क्या क्या किया जा सकता है। किसी भी कुंडली में मंगल और राहु एक साथ में हो, एक ही भाव में हो, तो Angarak yog बनाता है। Angarak yog जिस भाव में बन जाता है उस भाव में ये होता है, उस भाव से संबंधित जो बातें होती हैं, उस भाव से संबंधित जो कार्य होते हैं, उनमें वो रुकावटें पैदा करता है। मुख्य रूप से अंगारक जो योग है इसका प्रभाव मनुष्य के स्वभाव पर आता है। वो अपने स्वभाव की वजह से, अपने बर्ताव की वजह से अपने संबंधों को वो बिगाड़ लेता है। अब यह वो चाहे जानबूझकर करे या अनजाने में करे, लेकिन उन संबंधों को बिगाड़ लेता है। तो आज इसी बारे में जानने की कोशिश करेंगे। Angarak yog यानी मंगल राहु अगर प्रथम स्थान में है आपकी कुंडली में तो ये Angarak yog बनाता है। आप अपने संबंधों को, किसी भी तरह के जो संबंध हैं उसको सीरियस नहीं समझ पाते और सीरियस नहीं समझ पाते हैं, इसकी वजह से, उसकी अहमियत कम होने की वजह से आपका बर्ताव भी उसी तरीके से होता है, तो लोग आपसे नाराज रहते हैं और ऐसे कारण लोग आपसे दोस्ती जल्दी करना पसंद नहीं करते हैं। अगर दोस्ती करते हैं तो बहुत जल्दी टूट जाती है। वो इसलिए कि आपके स्वभाव में इस तरह की कुछ बातें हो जाती हैं, कुछ आपका स्वभाव इस तरह का हो जाता है जो सामने वाला पसंद नहीं करता।
कि छोटी छोटी बातों में भड़कना, शॉर्ट टेम्पर हो जाना, अपनी ही बात को मनवाने की आदत, ये सब होती हैं। तो कुछ व्यक्ति जो होते हैं उनका अपना भी स्वाभिमान होता है, वो आपसे धीरे धीरे अलग होना शुरू हो जाते हैं। जबकि हो सकता है आप अपनी जगह पर पूरी तरीके से सही हो, लेकिन जब इस तरह की चीज़ें होती हैं तो आप परेशान हो जाते हैं। दूसरे भाव में Angarak yog हो, यानी मंगल और राहु हो, तो आप अपने स्वभाव की वजह से धन की हानि करा देते हैं, अपने व्यवहार की वजह से धन की हानि कराते हैं। तो बहुत बड़ा कारण आप ही माने जाते हो, लेकिन आपको इस बात की समझ नहीं होती, क्योंकि मनुष्य का एक सामान्य गुण है कि वो अपनी गलती कभी मानता ही नहीं। इसी तरह से आपका भी ये गुण है कि अपनी गलती को न मानने का। अगर माने तो आपकी समस्या ठीक हो जाएगी, लेकिन चूंकि आप अपनी गलतियों को मानते नहीं, समस्या इसी जगह पर आती है। तो आप अपनी हर तरह की गलतियों की वजह से अपने धन की हानि, जो पैसे आने के स्रोत हैं उनमें रुकावट स्वयं बन जाते हैं। तीसरे भाव में Angarak yog है तो आप जैसे कि जबरदस्ती किसी से कोई काम करा रहे हैं, दबाव डालकर काम करा रहे हैं, तो दबाव में कोई व्यक्ति कब तक सहन करेगा? उसकी मजबूरी हो तो वो सहन करेगा, लेकिन इसके बाद वो नहीं करेगा। जो तीसरा स्थान है पराक्रम का माना जाता है। जो आप काम के क्षेत्र में, अपनी रोजी रोटी के क्षेत्र में जो मेहनत करते हो, तो उसमें जो शक्ति लगती है उसका वो क्षेत्र माना जाता है। तो ये कमजोर हो जाता है, पराक्रम की क्षमता कमजोर हो जाती है। इससे अर्निंग जो स्रोत हैं वो प्रभावित होते हैं, नुकसान होना शुरू हो जाता है। क्योंकि आप अगर ढंग से मेहनत करें तो हो सकता है दस गुना ज़्यादा कमाएं, लेकिन आप बहुत हल्के ढंग से इन चीज़ों को लेते हैं और इसकी वजह से नुकसान होता है। आप नौकरी भी कर रहे हैं तो आपके इसी तरह के कुछ अजीब स्वभाव आपके देखकर आपके जो ऊपर के जो लोग हैं वो भी आपसे नाराज़ रहते हैं। लेकिन इसमें खास बात यह है, आप अपनी गलती को यहाँ एनालाइज नहीं कर पाते। आप जिस ढंग से बात करते हैं, जिस बर्ताव से बात करते हैं, ये सामने वाले को अजीब लगता है, जबकि आपको अजीब नहीं लगता। यही कारण है कि हम अपनी गलतियों को नहीं समझ पाते। इसमें आपकी गलती नहीं मानी जाती, लेकिन यही बात है कि पहले अच्छी तरीके से सोच लें, फिर हम अपना व्यवहार करें तो बड़ी बात मानी जाती है। चौथे स्थान में अगर Angarak yog बना है तो आप अपने संबंधों से, माता पिता से विवाद कर लेते हैं, परिवार से विवाद कर लेते हैं, और इससे आपके जो रिश्तेदार भी हैं वो उनके मन में आपके प्रति जो भावनाएं हैं थोड़ी निगेटिव आ जाती हैं। तो यहाँ आप अपने जो स्वभाव से जो रिश्ते हैं उनको भी कमज़ोर कर देते हैं। पांचवें स्थान में है तो आप नुकसान करते हैं अपने एजुकेशंस को। पुत्र प्राप्त करने में, संतान पैदा करने में आपकी व्याख्या अलग हो जाती है।
जैसे आप चाहते हैं कि जल्दी संतान हो तो पार्टनर चाहता है लेट हो, ऐसी बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं। या आप चाहते हैं कि संतान लेट होनी चाहिए तो पार्टनर चाहता है कि जल्दी होनी चाहिए, ऐसी बहुत सी चीज़ें, यानी संतान से संबंधित किसी प्रकार का विवाद हो सकता है। प्लस आपका जो Angarak yog जो होता है ना, ये एक प्रकार से शरीर में ज़बरदस्त गर्मी पैदा करता है। गर्मी पैदा करता है तो ये थोड़ी सी अड़चन पैदा करता है आपके पारिवारिक रिलेशन में, तो यहाँ भी आपको सोचने की ज़रूरत है। और अगर छठे स्थान में Angarak yog बना है तो शत्रुओं से हमेशा खतरा बना रहता है, शत्रुओं से हमेशा खतरा बना हुआ रहता है। इसकी वजह से लोग आपको जाने अनजाने पीछे से दुनिया भर के अभिचार कर्म, जिसको कहते हैं तंत्र तंत्र की क्रियाएं आपके ऊपर करते रहते हैं और आपको इनसिक्योरिटी, जिसको हम कहते हैं असुरक्षा की भावना, ये आपको बढ़ जाती है। इसकी वजह से आप हल्का सा ऊपर से आप भले अच्छा दिखाएं लेकिन मन में हल्का सा डरे डरे रहते हैं, क्योंकि जो आपका शत्रु है पता नहीं कब क्या तकलीफ आपको पहुंचा दे। ये एक समस्या बन जाती है, यानी शत्रुओं की संख्या बहुत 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 ज़्यादा बढ़ जाती है। आपने अगर सुरक्षा नहीं की, अपनी सुरक्षा की तैयारी नहीं की तो नुकसान होता है। सातवें स्थान में Angarak yog है तो पति पत्नी में एक प्रकार का विवाद बनता है और वो विवाद की वजह से समस्याएं बहुत बढ़ जाती है। आपका पार्टनर अगर आपसे दबा हुआ है तो कैसे भी करके शायद कुछ समय निकल जाए, लेकिन अगर पार्टनर आपका दबते दबते अकड़ जाए, खड़ा हो जाए, उठ खड़ा हो जाए, जवाब देने की मुद्रा में आ जाए, तो फिर विवाद जो है वो एक भयंकर मोड़ पे चला जाएगा। तो कहने का मतलब है, दबाव की जो राजनीति होती है, दबाव का जो सिस्टम होता है, ये ज़्यादा समय नहीं चलता। आदमी मजबूर है तब तक उस दबाव को झेलेगा, लेकिन जब इतना दबाव बढ़ता है तो वो भी उसका प्रतिकार करेगा। आपको सोचना है, वैवाहिक जीवन में एक दूसरे की अहमियत आपको देनी चाहिए। दबाव से किसी भी प्रकार का कार्य नहीं करता। और ये गुस्से की वजह से, तनाव की वजह से, टेंशन की वजह से आप अपना भी नुकसान करते हैं। संबंध तो बिगड़ते हैं वो एक अलग बात है, लेकिन आप अपना भी बहुत नुकसान करते हैं। आठवें स्थान में अगर Angarak yog है तो आठवें स्थान का जो Angarak yog है नई नई बीमारियों को लाता है। एक बीमारी गई कि दूसरी बीमारी आई, इस तरह की चीज़ें होती हैं आपके जीवन में और इससे आप मतलब कहते हैं फंसे रहते हैं उनमें। आप चाहते हैं इनसे निकलें, कैसे निकले, शॉर्ट टेम्पर, गुस्सा, लो बी पी, हाई बी पी, ये सब चीज़ें बनी रहती हैं। तो ये बहुत समस्या पैदा करती हैं, आपको सावधान रहना चाहिए। नौवें स्थान में भाग्य भाव माना जाता है। भाग्य स्थान में अगर आप Angarak yog बना है तो कुछ मामलों में, कुछ मायनों में ये शुभ होता है, ये बात सही है, लेकिन भाग्य को थोड़ा सा वो नुकसान भी पहुंचाता है। तो आपको हर पल बहुत मेहनत करनी पड़ती है। बहुत मेहनत करने की वजह से भी आपके अंदर चिड़चिड़ापन, गुस्सा बढ़ने शुरू हो जाता है, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि आप सालों से कोई काम कर रहे हो लेकिन फिर भी आपको मेहनत बहुत करनी पड़ेगी, तभी भी तभी आपको धन की आप प्राप्ति हो सकती है। तो भाग्य कभी भी सपोर्ट नहीं कर पाता आपको, इसकी वजह से बहुत सी प्रकार की अड़चनें आती हैं। दसवें स्थान में Angarak yog बना है तो आपका जो प्रोफेशन, आपका जो कर्म है, चाहे आप नौकरी कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं, दुकान कर रहे हैं, ये Angarak yog होने की वजह से उसमें थोड़ी सी अड़चनें आती हैं। आपको उतना अर्निंग नहीं हो पाता कि जितना आपको हक है, जितना आपको मिलना चाहिए, जितना आपको मिलने का हक है, लेकिन उतनी चीज़ें आपको नहीं मिल पाती। इससे भी एक प्रकार का गुस्सा, चिड़चिड़ापन आपके अंदर आ जाता है। ग्यारहवें स्थान में Angarak yog अगर बना है तो देखा जाए तो मेहनत पूरा करने के बाद जब आप हिसाब लगाते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि कुछ नहीं मिला, बहुत कम मिला। तो जो लाभ मिलना चाहिए, जिस जिसके लिए आपने इतनी मेहनत की, लेकिन उतना लाभ आपको नहीं मिलता, या आपने की जो योग्यता है, आपने जितनी मेहनत की है उसके मुताबिक जितना लाभ आपको मिलना चाहिए वो आपको नहीं मिलता, तो भी आप परेशान हो जाते हैं। बारहवें स्थान में अगर आपको Angarak yog बना हुआ है तो ये रिश्तों को नुकसान पहुंचाता है, विवाहित जीवन को नुकसान पहुंचाता है, और कोई भी कार्य जैसे मार्केटिंग जैसे कार्य हैं उस उनमें आप पीछे हो जाते हैं, क्योंकि आपके अंदर क्षमता है लेकिन किसी को मजबूर करने की क्षमता नहीं आ पाती कि वो चीज़ वो खरीद लें। तो जब आपको टारगेट पूरा नहीं होता आपसे तो भी आप नुकसान में चले जाते हैं। तो ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं कि आप अपने व्यवसाय को, बिजनेस को जो है वो है, लेकिन उसको बढ़ाना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। इससे भी आप निराश हो जाते हैं कि इतनी मेहनत करने के बाद भी आपका व्यवसाय में बढ़ोतरी क्यों नहीं हो रही है। कहने का अर्थ यह है कि Angarak yog जो माना जाता है, राहु जो होता है ये डिप्लोमेटिक पावर आपको देता है, मंगल है ये शरीर में एनर्जी देता है, ऊर्जा देता है, ये सही है। लेकिन जब दोनों चीज़ें एक साथ में आ जाती हैं थोड़ा सा कन्फ्लिक्ट होता है। कन्फ्लिक्ट होता है तो आप गुस्से में, जल्दबाजी में कोई अगर डिसीजंस लेते हैं तो उनमें बहुत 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 नुकसान होता है। तो देखा जाए तो Angarak yog आपकी कुंडली में है, किसी भी भाव में है, तो आपको नुकसान पहुंचाता है, आपके कैरियर को पूरी तरीके से बढ़ने नहीं देता, आपकी जीवन में जो रिलेशनशिप को भी बढ़ने नहीं देता।
संबंध टूटते हैं, बनते हैं, बिगड़ते हैं, बनते हैं, बिगड़ते हैं, इस तरह की चीज़ें होती हैं। तो इनके लिए एक Angarak yog पूजन की जरूरत होती है। ये पूजा किसी भी सोमवार के दिन से या शिवरात्रि के दिन से, महाशिवरात्रि के दिन से, या फिर कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी, इस दिन छोटी शिवरात्रि आती है, इस दिन ये पूजा संपन्न कराई जाती है। ये पूजा दो तरीके से होती है, वैदिक तरीके से, तांत्रिक तरीके से। तो मेरी राय में आप तांत्रिक तरीके से पूजा करवाएं तो वो आपके लिए शुभ है। आप जहाँ भी हैं वहाँ आप किसी को पूछिए कि तांत्रिक मेथड से पूजा करवानी है, तो कुछ लोग होंगे जो इसके जानकार होते हैं, तो उनसे ही करवाएं तो ज़्यादा लाभ हो। हम लोग हर महीना कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को एक पूजन करवाते हैं। उस दिन शिवरात्रि आती है तो उस दिन ही आप पूजा करा सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से आप फॉर्म भर सकते हैं, या आप पूजा में आकर भाग लेकर भी कर सकते हैं या ऑनलाइन भी कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरी जो विधि है वो है विशेष प्रकार का मंत्र का अगर जाप करते हैं तो भी इस पर एक हद तक नियंत्रण आप प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं क्या करना चाहिए। ढीले ढाले वस्त्र पहनकर किसी भी शांत कमरे में बैठ जाएं। जमीन पर नहीं बैठ सकते हैं तो किसी कुर्सी पर या सोफे पर शांत होकर बैठ जाएं। अब दोनों आंखों के बीच में पिंच करके दस बार प्राणायाम करें, यानी जितनी देर तक हो सके रोके रखें, धीरे से छोड़ें। इस तरीके से दस बार आप प्राणायाम करें। इसके बाद Angarak yog मंत्र, यानी इस तरह की एक मुद्रा लगा लें। ये मुद्रा लगाने के बाद Angarak yog मंत्र, ओम ह्रीं भौम राम सर्वबाधा नष्टय कार्य सिद्धये नमः। ओम ह्रीं भौम राम सर्वबाधा नष्टय कार्य सिद्धये नमः। ओम ह्रीं भौम राम सर्वबाधा नष्टय कार्य सिद्धये नमः। इस मंत्र का मैं फिर से रिपीट करता हूँ। ओम ह्रीं भौम राम सर्वबाधा नष्टय कार्य सिद्धये नमः। इस मंत्र का उपांशु जाप करें, यानी धीमी आवाज में जाप करें, यानी आपकी आवाज आपके कमरे से बाहर जाने न पाए। इस मंत्र को ग्यारह माला ग्यारह दिन तक इस मंत्र का जाप करें और बारहवें दिन किसी को फल या भोजन का दान करते हैं। अगर आप किसी माला से मंत्र का जाप कर रहे हैं तो रुद्राक्ष की माला, स्फटिक की माला यानी क्रिस्टल की माला, मूंगा माला से इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। अगर बिना माला के इस मंत्र का जाप करते हैं तो इस तरह से दोनों हाथ से मुद्रा लगाएं और इस मंत्र का जाप आधे घंटे तक रोज करें, ग्यारह दिन। बारह दिन किसी को फल या भोजन का दान कर दें। माला से मंत्र का जाप करते हैं तो एक हाथ से मुद्रा लगाएं, दूसरे हाथ से मंत्र का आप जाप करें। इस तरीके से आप करें, कुछ ही दिनों में आश्चर्यजनक अनुभव आपको मिलना शुरू हो जाएगा।